hello friends, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त रॉबिन सिंह। दोस्तों आज की video में मैं आपको बताऊंगा, अगर कोई लेडीज़ ज़्यादा हैवी है यानी कि ज़्यादा बड़ा उनका शरीर है, तो इस तरह की लेडीज़ की सूट की कटिंग कैसे की जाती है। दोस्तों काफ़ी सारी प्रॉब्लम आती है हेल्दी साइज सूट की फिटिंग करने में। तो दोस्तों आज की video में जो मैं आपको टिप्स बताऊँगा, थोड़ी video लंबी जरूर हो सकती है, अगर आप video को पूरी एंड तक देखोगे तो आपको सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं, अगर आप हमारा ऑनलाइन व्हाट्सअप क्लासेस जो स्टिचिंग का कोर्सेज है ज्वाइन करना चाहते हो तो स्क्रीन के ऊपर आपको दो जो नंबर दिखाई दे रहे हैं इन पर आप कॉल करके पूरी जानकारी ले सकते हो। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की video और सीख लेते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये जो मेरे पास सूट है, इस सूट में से दोस्तों मैंने बना कटिंग करनी है एक हैवी साइज़ सूट की। तो दोस्तों कैसे कटिंग होगी, सबसे पहले इस कपड़े को देखें आप, ये देखें ये इसका सीधा वाला हिस्सा है और ये इसका उल्टा वाला हिस्सा है। ये कपड़ा इस समय डबल मैंने इस तरह से पकड़ रखा है। सबसे पहले इस डबल कपड़े को आपने इस तरह से फोर फोल्ड कर लेना है। ये देखिए ये इस, इस तरह से फोर फोल्ड मैंने कर लिया है। अब फ्रेंड्स सबसे पहले जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है हमें नाप की, वो पड़ती है सूट का घेर कितना रखना है, उसी अकॉर्डिंग इस कपड़े को फोल्ड किया जाता है। दोस्तों इस सूट का जो घेर है वो रखना है हमें अट्ठाईस इंच यानी कि ट्वेंटी एट इंच। तो उसके लिए क्या करना होगा, ये देखिए अट्ठाईस का आधा होता है चौदह इंच। ये देखिए इस जगह से, किनारे वाली जगह से आपको नापना है चौदह इंच। ये हो गया इसका टोटल चौदह दूनी अट्ठाईस घेर। और चाक में फोल्ड करने के लिए दोस्तों कम से कम डेढ़ इंच आपको कपड़ा चाहिए। तो कुल मिला के जितना ये निशान लगाया मैंने, अब इस निशान को पकड़कर आपने इस तरह से इसको सीधा कर लेना है। ये देखिए, और यहाँ पे हल्का सा आपको इस तरह से प्रेस कर लेनी है नाखून से, ताकि कपड़ा अपनी जगह सेट हो जाए। दोस्तों इस तरह से जब आप इस कपड़े को बिछा लेते हो आप, तो आप देख सकते हो ये एक दो तीन और चार, चार इसकी टोटल तय है। अब इसमें आगे और पीछे के दोनों पार्ट हम एक साथ काटेंगे। सबसे पहले दोस्तों आपको निशान लगाना नीचे इस तरह से देखें। इस निशान का मतलब ये होता है कि अगर कपड़ा नीचे से छोटा बड़ा हो तो आप इसको बराबर कर सकते हो। एक निशान आपको लगाना है इस तरह से, ये देखिए कम से कम ढाई या तीन इंच का आपको निशान लगाना है ये वाला। इस निशान का मतलब ये होता है कि आपने नीचे से कितना फोल्ड करना है। अगर आप सिलाई वाला सूट बना रहे हो तो नीचे से एक इंच मार्जिन आप ले सकते हो। अब फ्रेंड्स इसमें सबसे पहले हम निशान लगाएंगे, वो लगाएंगे लंबाई का। ये जो हैवी साइज का जो मैं सूट कटिंग करने जा रहा हूँ, इसकी जो दोस्तों लंबाई है वो है फोर्टी थ्री इंच। ये देखिए इस जगह से आपको फोर्टी थ्री नापना है। ये देखिए फोर्टी थ्री यहाँ पर आ रहा है, लेकिन आपको आधा इंच एक्स्ट्रा नाप लगाना है क्योंकि दोस्तों आधा इंच इसमें ऊपर चला जाएगा मार्जिन में। ये देखिए साढ़े तैंतालीस इंच पे मैं इस तरह से निशान लगाऊंगा, आप ये देख सकते हो। ये होगी इसकी लंबाई। दोस्तों इस तरह से निशान लगाने के बाद अब मैं आपको बताता हूँ कि हमें अगला प्रोसीजर क्या है, कैसे इसमें फिटिंग के निशान लगाने हैं, क्या इसका टोटल मेजरमेंट है। तो दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है मैंने सूट का नाप, ये देखिए सूट की लंबाई 43 है। मैंने दोस्तों ये जो नाप लिया है, मैंने लिया है एक हैवी साइज़ की जो लेडीज़ थी, मेरे एक कस्टमर थी, उसका मैंने नाप लिया है। काफ़ी हैवी साइज़ है। उनकी जो लोअर वेस्ट है वो है 43 यानी तैंतालीस इंच।
उनकी अपर ब्रेस्ट है वो है 47 यानी कि सैंतालीस इंच। लोअर ब्रेस्ट और अपर ब्रेस्ट में दोस्तों कम से कम चार इंच का फ़र्क है। कमर है उनकी 45 इंच यानी 45 और हिप साइज़ है 51 यानी इक्यावन इंच और बाजू की लंबाई है आठ इंच और बाजू की आगे से गोलाई है सत्रह इंच, घेर अट्ठाईस इंच है, वो मैंने आपको बता ही दिया है। अब दोस्तों जो मेन चीज़ होती है वो मैं आपको यहाँ बता देता हूँ क्या होता है। जब भी हम बॉडी से मेजरमेंट लेकर सूट की कटिंग करते हैं तो कभी भी फिक्स बॉडी मेजरमेंट के अनुसार आपको कटिंग नहीं करनी। जैसे कि दोस्तों मान लीजिए कमर इनकी 43 है और सॉरी इसके जो लोअर ब्रेस्ट है वो 43 है और अपर ब्रेस्ट 47 है और कमर 45 है और इक्यावन इंच इनका हिप है। अगर दोस्तों इसी बॉडी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग मैं सूट की कटिंग करता हूं तो बिल्कुल फिक्स ये सूट हो जाएगा, किसी भी कंडीशन में उनको सूट आ ही नहीं पाएगा, बिल्कुल फंस जाएगा। तो दोस्तों जब भी आप सूट की कटिंग करते हो तो किसी को मीडियम साइज़ का सूट चाहिए, ना ज़्यादा लूज़ हो ना ज़्यादा टाइट हो, तो आप उसमें तीन इंच एक्स्ट्रा लूजिंग दे दें और अगर किसी को फिटिंग का चाहिए तो दो इंच एक्स्ट्रा आप लूजिंग दे सकते हो। अब दोस्तों जनरली मैं जब भी सूट की कटिंग करता हूँ तो मैं तीन इंच एक्स्ट्रा लूजिंग देता हूँ। जैसे कि लोअर ब्रेस्ट फोर्टी थ्री है, इसमें मैं तीन इंच ऐड कर दिए तो ये हो जाएगा फोर्टी सिक्स। इसी प्रकार से अपर ब्रेस्ट फोर्टी सेवन है, इसमें मैंने तीन इंच ऐड करे, ये हो गया फिफ्टी। और कमर है पैंतालीस, तो पैंतालीस में तीन इंच ऐड कर दिए, ये हो गया फोर्टी एट। हिप साइज इक्यावन, इक्यावन में तीन इंच ऐड करिए, हो गए फिफ्टी फोर। अब जो हम कटिंग करेंगे इस मेजरमेंट के अकॉर्डिंग कटिंग करेंगे। तो कटिंग कैसे करनी है ये देखिए, क्योंकि दोस्तों पीछे से जो गला है वो है सात इंच, तो मेरा सिंपल सा फार्मूला ये होता है, जब भी पीछे से गला आपका डीप हो, डीप गले का मतलब छः इंच से जब आप गला बड़ा बनाते हो तो वो डीप में आ जाता है। तो आपको कुछ भी नहीं करना, सिंपल सा फार्मूला, यहाँ से जो शोल्डर लेना है वो लेना आपको छः इंच, ये देखिए ये छः इंच पे निशान लगाना है। और आर्म होल निकालने का सिंपल सा फार्मूला है, जैसे यहाँ से छः इंच आपने लिया है तो इसी प्रकार से यहाँ से आपको आधा इंच बढ़ाते हुए साढ़े छः पे निशान लगाना है। देखिए कुल मिला के बात यह है फ्रेंड्स, जितना भी आप शोल्डर लेते हो उससे आप आधा इंच बढ़ा दें। ये देखिए ये जो छः इंच वाला निशान था इसको तो सीधे लिया है मैंने नीचे इस तरह से, और यहाँ से जो आर्म होल लिया है मैंने वो आधा इंच बढ़ा दिया मैंने, वो करा है मैंने साढ़े छः इंच। कितना भी हैवी साइज़ का सूट क्यों ना हो दोस्तों, इस प्रकार से आप उसकी कटिंग करें, आर्म होल बिल्कुल फिक्स ही आएगा, क्योंकि जब यहाँ से गोलाई होती है तो आर्म होल अपने आप वो बढ़ जाता है। अब कटिंग करने के लिए दोस्तों क्या करना है, सबसे पहले जो नाप लेना है हमें वो लेना लोअर ब्रेस्ट का। लोअर ब्रेस्ट है वो है 43, तो 43 में दोस्तों तीन इंच ऐड करने के बाद ये हो जाता है 46। अब 46 जो है इस अकॉर्डिंग आपको कटिंग करनी है, तो 46 का आपको निकालना है वन चौथाई। 46 यानी छियालीस इंच का अगर आप एक चौथाई निकालते हो तो देखें कितना निकलता है। ये है दोस्तों छियालीस इंच। छियालीस का अगर आधा करते हैं तो वो बनता है 23, और 23 का अगर मैं हाफ करता हूँ, एक चौथाई करता हूँ, तो ये बनता है साढ़े ग्यारह। तो आपको इस तरह से साढ़े ग्यारह इंच पे निशान लगाना है। ये देखिए ये हो गया हमारा लोअर ब्रेस्ट का निशान। लोअर ब्रेस्ट का निशान हमेशा दोस्तों आर्म होल से ही लिया जाता है। अब इसके बाद बात करेंगे हम अपर ब्रेस्ट की। अपर ब्रेस्ट है दोस्तों 47, यानी कि लोअर ब्रेस्ट और अपर ब्रेस्ट में जो डिस्टेंस है वो है चार इंच का। दोस्तों अगर चार इंच तक का डिस्टेंस हो लोअर ब्रेस्ट और अपर ब्रेस्ट में, तो आपको क्या करना है, यहाँ से देखिए कम से कम चार इंच पर नीचे आपको निशान लगाना है इस तरह से, और सीधा इस तरह से निशान लगाएं।
लोअर ब्रेस्ट और अपर ब्रेस्ट में चार इंच का अगर फ़र्क हो तो कम से कम चार या साढ़े चार पर आप निशान लगा सकते हो। अब फोर्टी सेवन जो इसकी अपर ब्रेस्ट है उसमें आपको तीन इंच ऐड करना है तो टोटल हो जाएगा फिफ्टी। फिफ्टी का आधा होता है पच्चीस, ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव का हाफ होता है साढ़े बारह। तो दोस्तों यहाँ से आपको लेना है साढ़े बारह, ये देखिए इस तरह से निशान लगाना है। अब बात करते हैं कमर की। तो कमर की जो दोस्तों शेप दी जाती है, ज़्यादातर हैवी साइज सूट हो, लोअर ब्रेस्ट में भी इतना ज़्यादा फ़र्क हो, अपर ब्रेस्ट में फ़र्क हो, तो जनरली तो सूटों में हम जो शेप देते हैं वो देते हैं पंद्रह इंच पे। लेकिन दोस्तों अगर जब हैवी साइज के सूट होते हैं तो इस तरह की जो जो शेप दी जाती है कमर पे वो दी जाती है सोलह इंच पे। ये देखिए सोलह इंच पे आपको निशान लगाना है। अब मैं कमर का चौथा हिस्सा निकालूंगा। कमर दोस्तों पैंतालीस है, पैंतालीस में तीन जोड़े, ये हो गया फोर्टी एट। तो फोर्टी एट का हाफ होता है ट्वेंटी फोर यानी चौबीस, और चौबीस का आधा होता है वो होता है बारह इंच। तो बारह इंच पे निशान लगाना है, ये देखिए ये हो गई कमर। अब बात करते हैं इसकी हिप्स की। तो हिप्स के लिए दोस्तों जनरली हम जो निशान लेते हैं वो लेते हैं इक्कीस इंच, लेकिन ये हैवी साइज़ है तो वैसे भी हैवी साइज सूट में जो होते हैं दोस्तों उनमें जो चाक होते हैं थोड़े बड़े ही होते हैं, तो वो आपको लेना है ट्वेंटी थ्री इंच पे। देखिए ट्वेंटी थ्री इंच पे मैं इस तरह से सीधा निशान लगाऊंगा। अब इसका जो हिप्स निकालना है दोस्तों, वैसे बॉडी मेजरमेंट वो है फिफ्टी वन यानी इक्यावन इंच है। इक्यावन में मैंने तीन जोड़ दिए, ये हो गए फिफ्टी फोर, चौवन इंच। चौवन का आधा होता है सत्ताईस और सत्ताईस का आधा होता है साढ़े तेरह। ये देखिए इस तरह से साढ़े तेरह इंच पे मैं निशान लगाऊंगा। अब दोस्तों ये जो मैंने निशान लगाए इन निशानों को आपको इस तरह से मिलाना है। देखें तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो सबसे ज़्यादा जो डिफरेंस आ रहा है वो आ रहा है लोअर ब्रेस्ट और अपर ब्रेस्ट में, और इसके अनुसार ही आपको जो इसमें सिलाई करनी है। एकदम ऐसा नहीं हो कि आप लोअर ब्रेस्ट और अपर ब्रेस्ट को नापो नहीं और ये निशान है जो बिल्कुल सीधा लगा दो। अगर आप इस तरह से सीधा निशान लगा दोगे तो बहुत ज़्यादा आर्म होल में झोल आएगा। अब दोस्तों इसका जो घेर है, घेर है अट्ठाईस इंच और अट्ठाईस का आधा होता है चौदह, तो इस तरह से चौदह पर निशान लगाकर इसको सीधा ले जाएँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये जो मैंने मार्क करें, ये मैंने मार्क करें एक हैवी साइज सूट के। जैसे दोस्तों मैंने मार्क कर लिए, मैं आशा करता हूँ कि आपको एक एक चीज़ समझ में आ गई होगी। अगर आपको नहीं भी समझ आई तो दोस्तों आप इस video को दोबारा भी देख सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात है नहीं। अब फ्रेंड्स इसमें क्या करना है, आपको इस तरह से एरो का निशान लगाना है कि ये देखिए बाकी का जो काम है वो बिल्कुल नॉर्मल सूट की तरह है। यहाँ से आपको जो दूरी लेनी है वो लेनी है डेढ़ इंच की, ये देखिए। अब आपको इस जगह से देखिए इस तरह से इसको घुमाना है और इस घुमाव को आपको अंदर इस तरह से लेकर जाना है, ये देखिए। अब दोस्तों इसमें जो अगला काम है वो है कटिंग का। तो कटिंग कैसे करनी है आप देखें, ये जो मेरे मार्क लगाएं इस मार्क पे तो हमारी स्टिचिंग आ जाएगी, सिलाई आ जाएगी। अब इसकी कटिंग कैसे होगी, कटिंग करते समय आपको जिस चीज़ का ध्यान रखना है विशेष तौर पर उसका ये, ये ध्यान रखना है फ्रेंड्स। ये देखिए ये जो मैंने निशान लगाया है इस निशान पर आपको कटिंग नहीं करनी, इससे आपको आधा इंच एक्स्ट्रा लेना है। ये देखिए ये आधा इंच एक्स्ट्रा मैंने क्यों लिया है, जब सूट की कटिंग हो जाएगी तो मैं आपको बताऊँगा। अब फ्रेंड्स ये जो है मार्क, इस मार्क पे तो आ जाएगी स्टिचिंग, इसके अलावा आप आगे इसमें डेढ़ इंच दो इंच जितना चाहो एक्स्ट्रा मार्जिन ले सकते हो।
तो फ्रेंड्स अब मैं आपको बताता हूँ कि ये जो मैंने आधा इंच एक्स्ट्रा लिया है इसके पीछे क्या कारण होता है। अब फ्रेंड्स सबसे पहले तो आगे और पीछे के दोनों पार्ट इस तरह से अलग करें। ये देखिए जैसे मैंने अलग कर दिए, अभी सिर्फ मैंने सिर्फ आगे वाले पार्ट को उठाया है। अब दोस्तों जब मैंने कटिंग करी थी तो आगे पीछे के दोनों पार्ट बिल्कुल बराबर काटे थे, लेकिन जब भी हम सूट की कटिंग करते हैं तो आगे वाला जो हिस्सा होता है इसमें हम आर्म होल की इस तरह से गुलाई देते हैं। ये देखिए अब ये जो मैंने गुलाई का निशान लगा रहा हूँ दोस्तों, इसके पीछे देखिए ये कारण होता है। जैसे यहाँ से जो टोटल मैंने दूरी ली थी वो ली थी मैंने डेढ़ इंच की यहाँ से। अब दोस्तों जो डेढ़ इंच की मैंने दूरी ली थी, ये वाला निशान था मेरा, ये देखिए ये मैंने टोटल डेढ़ इंच की दूरी ली थी। लेकिन जब आप इसमें आर्म होल की कटिंग करते हो फ्रंट वाले की, तो आपको थोड़ा सा इसको कम से कम आधा से पौना इंच इसको एक्स्ट्रा कटिंग करनी पड़ती है। ये देखिए जैसे मैं इसकी कटिंग करूँगा। अब बात करते हैं दोस्तों इस वाले मार्जिन की, जो मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा लिया था इसकी हम करेंगे सीधी कटिंग। ये देखिए मैंने कटिंग कर दी और हल्का सा आपको डाउन लेना होता है इस तरह से आर ये शोल्डर लगभग आधा इंच। तो ये तो दोस्तों मैंने आगे वाले जो पार्ट थी इसकी आर्म होल की कटिंग मैंने कर ली है। अब हम पीछे वाला जो पार्ट है इसमें से जो मैंने पीछे की तरफ एक्स्ट्रा कपड़ा लिया था इसकी कटिंग हम नहीं करेंगे। इसके पीछे दोस्तों कारण ये होता है कि अगर आपको पहले मैं दिखाता हूँ कि इसकी मैं कटिंग क्यों नहीं कर रहा। ये देखिए ये है दोस्तों इसका फ्रंट वाला हिस्सा, इसको मैं इसके ऊपर इस तरह से रखूँगा तो आपको चीज़ वो समझ में आ जाएगी। ये देखें ये कट से कट मैंने मिला दिया। और अब देखें ये जो पीछे वाला पार्ट है दोस्तों कम से कम इसका आधा इंच से ज़्यादा ही बड़ा है। तो अब दोस्तों इसमें मैंने इसलिए बड़ा करा है क्योंकि इसका जो सबसे बड़ा मुख्य कारण होता है, अगर आप आगे और पीछे के दोनों पार्ट बराबर काट लेते हो तो उसमें क्या दिक्कत आती है, उसमें जो आपका जो आगे से आप गला बनाते हो वो पीछे की तरफ भागता है। लेकिन आप पीछे का हिस्सा आधा इंच बड़ा लोगे, आधा से थोड़ा बड़ा भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, पौने इंच भी ले सकते हो, उससे क्या है कि सूट आपका पीछे तरफ नहीं भागता। अब मैंने सिर्फ इसकी हल्की सी यहाँ से कटिंग करनी है शोल्डर की, बाकी कटिंग नहीं करूँगा। अब पीछे का पार्ट ऑलरेडी बड़ा हो गया है, आगे जो मैंने एक साथ जो काटे थे उसकी मैंने कटिंग कर ली है, पीछे के हिस्से की मैंने कटिंग नहीं करी। तो दोस्तों इस तरह से ये देखिए फ्रंट और बैक की दोनों की कटिंग हो चुकी है। और इसका जो पीछे का गला है वो उसकी भी मैं कटिंग कर लेता हूँ। ये देखिए ये जो पीछे का गला है वो हमें चाहिए सात इंच। ये देखिए सात इंच पे मैंने निशान लगा दिया है। गले की जो चौड़ाई ले रहा हूँ दोस्तों वो ले रहा हूँ पौने तीन इंच, इस तरह सीधा लेकर आना है और यहाँ पे आपको कर लेनी है गोलाई। तो दोस्तों इस प्रकार से आप देख सकते हो फ्रंट और बैक की मैंने कटिंग कर ली है। अब बात करते हैं इसकी बाजू की। बाजू की कटिंग कैसे करनी है, ये देखिए ये जो कपड़ा मेरे पास बचा हुआ है काफ़ी सारा कपड़ा है, बिल्कुल आसान तरीका बताऊंगा फ्रेंड्स आपको मैं बाजू कटिंग करने का। ये देखें इस प्रकार से इस कपड़े को रखना है। कपड़ा मेरे पास ये डबल है, डबल को आपने इस तरह से फोर फोल्ड कर लेना है। ये देखें तो दोस्तों इस तरह से कपड़े को अच्छी तरह से जमा लिया। दोनों कपड़ों को मैंने आगे पीछे के, ये देखिए टोटल चार लेयर हैं, एक दो तीन और चार। इसमें से आसानी से हमारी जो है बाजू निकल जाएंगी। बाजू कटिंग करने का सिंपल सा फार्मूला है। सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ से आप इस तरह सीधी कटिंग कर लें, ये देखें। अब दोस्तों आधा इंच यहाँ से निकालते हुए आपको बाजू की लंबाई लेनी है, क्योंकि आधा इंच ऊपर चला जाएगा मार्जिन में। बाजू की लंबाई है आठ इंच, ये देखिए आठ इंच पर सीधा निशान लगा दें। बाजू की दोस्तों जो गोलाई है वो है सत्रह इंच, तो सत्रह का आधा होता है साढ़े आठ। ये देखिए साढ़े आठ पे निशान लगाना है आपको इस तरह से। और एक निशान आपको लगाना होगा यहाँ से तीन इंच डाउन करने के लिए, जो हम आर्म होल की शेप देते हैं, कम से कम तीन इंच डाउन लेना होता है यहाँ से। अब बात होगी इसका आर्म होल कितना लें ताकि सूट के आर्म होल से बिल्कुल फिक्स आ जाए। तो दोस्तों सिंपल सा फार्मूला है, हमें लेना है इसका जो लोअर ब्रेस्ट का, एक तो होती है लोअर ब्रेस्ट, एक होती है अपर ब्रेस्ट। हमें जो अपर ब्रेस्ट है उसके अकॉर्डिंग आपको चलना है। तो दोस्तों इसकी अपर ब्रेस्ट थी वो थी फोर्टी सेवन, तो फोर्टी सेवन इसकी थी अपर ब्रेस्ट। तो दोस्तों ये देखिए ये है फोर्टी सेवन, तो फोर्टी सेवन का आपको करना है हाफ। ये देखिए फोर्टी सेवन का हाफ करा, ये हो गया साढ़े तेईस। और साढ़े तेईस इंच का दोस्तों अगर हम हाफ करते हैं, एक चौथाई करते हैं, तो ये बनता है लगभग पौने बारह। तो दोस्तों इस तरह से आपको क्रॉस में जाना है। देखिए पौने बारह कहाँ पर आ रहा है, ये पौने बारह इंच आ रहा है। अब पौने बारह में से आपको करना है दोस्तों आधा इंच कम, वो है आएगा सवा ग्यारह। तो इस तरह से ये देखिए सवा ग्यारह इंच पे आपको निशान लगाना है। अब ये जो मैंने निशान लगाया है, इन निशानों को आपस में मिलाएंगे, ये देखिए। तो कुल मिला के दोस्तों बात यह है कि सीने का आपको चौथा हिस्सा करके आधा इंच कम कर देना है। तो सीना था दोस्तों, एक तो होती है लोअर ब्रेस्ट, एक होती है अपर ब्रेस्ट। आपको अपर ब्रेस्ट के हिसाब से ही ये निशान लगाना है बिना लूजिंग दिए हुए। तो दोस्तों सीना था इसका 47, तो 47 में आपको एक चौथाई करा तो वो बन गया पौने बारह। तो पौने बारह में से आपको आधा इंच कम करके जो टोटल यहाँ पर निशान बनते हैं वो बनते हैं सवा ग्यारह इंच। ये देखिए सवा ग्यारह पे हमारा ये निशान आ चुका है, आप देख सकते हो। और अब इस तरह से दोस्तों यहाँ से आपको देनी है गोलाई, और ये जो निशान आपको लेकर जाना है इसके साथ, ये देखिए। अब आपको कर लेनी है इस तरह से कटिंग, ये देखें ये मैंने कटिंग कर ली है। बाजू की लंबाई आप देख सकते हो, ये है बाजू की लंबाई आठ इंच। अब इसको आगे फोल्ड करने के लिए हमें एक्स्ट्रा कपड़े की ज़रूरत होती है। आप एक इंच आधा इंच जितना भी चाहो एक्स्ट्रा कपड़ा रख सकते हो। ये देखिए यहाँ पे लगाना है आपको कट, दोनों बाजू को इस तरह से खोल लेना है आपने। और यहाँ पर दोस्तों इस तरह से आपको हल्की हल्की सी गुलाई देनी है, जैसे बाजू में गुलाई दी जाती है, जैसे आर्मोल की कटिंग होती है उस प्रकार से। और यहाँ पे लिख लें बाजू का नाप जो कि है सत्रह इंच। तो दोस्तों इस प्रकार से आप देख सकते हो बाजू हमारी कट चुकी है।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस तरह से जब हम इसकी बाजू लगाएंगे तो आप ये देखिए, इसको भी इस तरह से पकड़ के देखें, एकदम इसके साथ ही बिल्कुल बराबर आ रहा है। तो दोस्तों बहुत आसान तरीके से इस तरह से आप बाजू का आर्म होल भी निकाल सकते हो। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की video जिसमें मैंने आपको बताया कि हैवी साइज़ सूट की कटिंग कैसे करें। बाकी रही बात दोस्तों निशानों की, इस तरह से जो मैंने निशान लगाए इन निशानों को आप दूसरी तरफ भी ड्रॉ कर लें और इन निशानों के अकॉर्डिंग आप साइड की फिटिंग लगाएं, आपकी सूट की फिटिंग एकदम परफेक्ट बैठेगी। तो दोस्तों अगर आपको video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ video को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.